गोविंद बोलो गोपाल बोलो।
नाम काम तरु काल कराला, सुमिरत समन सकल जग जाला। नाम काम तरु, इस कलिकाल में भगवान नाम ही एकमात्र कल्प तरु है। समस्त मनवांछित कामनाओं की पूर्ति करने के लिए सबसे सशक्त माध्यम यदि इस कलिकाल में कोई है तो वो केवल भगवान नाम है। चाहे वो रोग हो, शोक हो, भय हो, व्याधि हो, आकस्मिक संकट हो, विपत्ति हो, शारीरिक कष्ट हो, मानसिक कष्ट हो, मनवांछित पद प्रतिष्ठा की प्राप्ति हो, कुछ भी हो, शिक्षा के क्षेत्र में हो, किसी भी क्षेत्र में केवल भगवान नाम। क्यों? क्योंकि जिसका हम नाम लेते हैं, प्रश्न उठता है कि उसका स्वरूप क्या है। तो भगवत गीता में तेरहवें अध्याय के तेरहवां श्लोक उनका स्वरूप बताता है कि सर्वतः पाणिपादम तत् सर्वतोक्षि शिरोमुखम सर्वतः श्रुतिमल्लोके सर्वम आवृत तिष्ठति। सर्वतः पाणिपादम तत्, अर्थात जिसका नाम हम ले रहे हैं वो सर्वतः पाणिपादम, उसके चारों ओर सर्वत्र हाथ पैर हैं। अब आप अचानक कहीं समुद्र में डूब रहे हैं, कहीं पहाड़ के ऊपर संकट में हैं, कहीं किसी एकांत निर्जन प्रदेश में आप संकट में फंस गए, तो एक ऐसा वो कौन है सर्वव्यापक जिसके हाथ आप तक पहुंचे आपको वहां से बचाने के लिए। और कहा सर्वतोक्षी, सर्वत्र आपको देखने वाला, आप कहीं भी छुप नहीं सकते। और शिरोमुखम सर्वतः, उसके सिर उसका मुख सर्वत्र व्यापक है। सर्वतः श्रुतिमन लोके, है? सर्वत्र आपकी पुकार को, आपकी अंतर वेदना को सुनने वाला, करुण पुकार को सुनने वाला केवल वह एकमात्र मेरा नारायण है जिसका आप नाम ले रहे हैं। सर्वम आवृत्त तिष्ठति, पूरे ब्रह्मांड को आवृत्त करके बैठा है, हम उनसे बाहर नहीं है। केवल आपको नाम सुमिरन करना है। सुमिरत समन, सुमिरन करने मात्र से ही संसार के सकल जगजाला, संसार के जितने जंजाल हैं उन सब का शमन करेंगे। तो फिर अब उल्हाना देते हैं महाराज, हम भगवान का सुमिरन बचपन से करते आ रहे हैं, भगवान हमारी सुनते ही नहीं है। हम तो रात दिन भगवान का नाम जपते हैं, पर भगवान हमारी क्यों नहीं सुनते? आज यही प्रश्न है और इसी का उत्तर देने आया हूं कि आखिर भगवान हमारी सुनते क्यों नहीं है? हम तो बरसों से नाम जप लिए, हमने गुरु की दीक्षा कम से कम 20 साल से दीक्षित हैं हम, और 20 वर्षों से हम नाम जप कर रहे हैं, पर हमें नाम का प्रत्यक्ष फल नहीं मिलता। <laughs> उसका कारण जानते क्या है? उसका कारण है कि भगवान भी कंफ्यूज्ड है कि आखिर वो आपकी वाणी की सुने कि आपके अंतर हृदय में विराजित आपकी भावनाओं की सुने, क्योंकि आप जो कहते हो ना वो करते नहीं हो, और जो करते हो वो कहते नहीं हो। आखिर भगवान सामने खड़े खड़े आपकी जो अंतर पुकार को सुन रहे हैं, आप मुख से बोलते कुछ और रहे हैं, पर अंतर मन में आपकी भावना जो दबी हुई है वो कुछ और है। आपका मन कुछ और कह रहा है, आपकी बुद्धि कुछ और विचार कर रही है, आपकी वाणी कुछ और बोल रही है, आपकी जो शारीरिक चेष्टा कुछ और संकेत कर रहे हैं, आपकी आंखें कुछ और कह रही हैं, और आपकी वाणी, आपके रोम रोम कुछ और संकेत कर रहे हैं। तो आखिर भगवान भी ये कंफ्यूज्ड है, भगवान भी आशंकित है कि मैं इसकी क्या सुनूं, ये मुंह से कुछ बोल रहा है पर अंतर मन में इसकी कुछ विचार और चल रहे हैं, तो कैसे चले आखिर वो सुने तो सुने कैसे। एक उदाहरण दे दूं, जैसे नाम को कामतरु कहा गया है, अर्थात कल्प वृक्ष। इस नाम के समक्ष आपका मन जिसे स्वीकार करेगा, नाम उसको परिणत कर देगा, उसको सत्य कर देगा। यदि आप कहेंगे भगवान के नाम जपने से क्या मेरा ये काम होगा, तो आपने कहा क्या होगा, क्या होगा, तो नाम ने कर दिया क्या होगा, अर्थात नहीं होगा, तो नाम ने उसको रिजेक्ट कर दिया, क्योंकि आपके मन में नाम के प्रति शंका है। दूसरी बात, अभी जैसे कल ही एक माता ने कहा कि एकादशी का व्रत है, हम तो अपने एकादशी के व्रत में कुछ बनाने का मन ही नहीं होता, क्योंकि हमारे घर में खाने वाला कोई नहीं है, हमारे पति हमारे पुत्र सब बाहर रहते हैं, तो हमारा मन ही नहीं करता, हम किसके लिए बनाएं। तो मैंने कहा आपके घर में भगवान नहीं है? बोले हाँ भगवान तो है, अब अब भगवान को तो भोग लगा लेती हम। तो देखा आपने, आपके मन में भगवान के प्रति क्या है कि वो मूर्ति है, छोटी सी मूर्ति तो है, वो भगवान थोड़ी है, तो उसको तो हम चिनौरी का भोग लगा देंगे और बाकी जो माल मसाला बनेगा वो हम खाएंगे। तो आपके मन में भगवान के प्रति केवल मूर्ति का भाव है, विग्रह का भाव है, साक्षात भगवान का भाव नहीं है। यदि साक्षात भगवान का भाव होता तो आप भगवान के लिए भी अपने लिए जो फलाहार आप बनाते वो भगवान को, आप भगवान को लक्ष्य करके बनाते कि मैं जो कुछ भी बनाऊं अपने ठाकुर के लिए, कोई और खाए ना खाए पर भगवान तो है। तो भगवान के प्रति जब तक भगवान का भाव ना हो तब तक भगवान आपकी मनोकामना पूर्ण करे कैसे? आपने तो भगवान को मूर्ति मान ली। जैसे किसी का बालक आंगन में सो रहा हो और आप अगर कहें अरे भैया किसका शव पड़ा है अथवा किसका मुर्दा पड़ा है, तो जीवित व्यक्ति को यदि आप मुर्दा कहेंगे, शव कहेंगे, तो क्या उसके माता पिता को अच्छा लगेगा? उसी प्रकार घर में आपने भगवान तो बैठा ली पर भगवान को भगवान तो मान नहीं रहे। तो आप जो भगवान को कह रहे हो, क्या वो सचमुच कह रहे हो? जो मन से कह रहे हो, विचार करके बुद्धि के द्वारा और वाणी से बोल, क्या वो सब एक है?
जैसे जैसे आप मान लीजिए चेक साइन करते हैं ना तो चेक साइन करते समय आपने देखा होगा अगर चेक में ओवर राइटिंग हो जाए, जैसे आपने एक ज़ीरो बनाया और उसमें कभी कभी पेन ना चले और दोबारा फिर ज़ीरो बनाया तो ओवर राइटिंग हो गई तो बैंक उसको स्वीकार नहीं करता। उस ओवर राइटिंग को आपके चेक को डिसऑनर कर देगा। कैंसिल करो और उसको फाड़ के दोबारा दूसरा चेक भरो जिसमें ओवर राइटिंग ना हो। अर्थात आप जो लिख रहे हो, जो कहना चाह रहे हो, वो बिल्कुल स्पष्ट हो। अर्थात बैंक को यह आदेश प्राप्त है कि भैया जिसमें बिल्कुल कोई काट छांट ना हो, ताकि बैंक को ये आशंका में है कि भाई ये जो ओवर राइटिंग है कि ऐसा तो नहीं है कि किसी ने बलपूर्वक अपहरण करके इससे ज़बरदस्ती लिखाया जा रहा हो, हट करके लिखाया जा रहा हो कि इसका अपहरण कर लिया हो, डरा धमका के बस साइन कर, और तब इससे अथवा पहले लिख दिया गया हो, मिटा के दोबारा लिखने की चेष्टा कर रहा हो। तो जब तक आपका वो चेक बिल्कुल क्लियर ना हो, उसी प्रकार हमारा अंतःकरण, हमारा चित्त, मन, बुद्धि, चित्त, ये सब एक ना हो, तब तक भगवान हमारी पुकार सुने तो सुने कैसे? एक दूसरा उदाहरण, हम लोग वोट डालने जाते हैं ना तो वोट मशीन होता है ना तो मानो कोई एक महिला गई वोट डालने और उनसे पूछा, बहन जी, आपने किस पार्टी को वोट दिया? बहुत सारी पार्टियाँ हैं ना, बीजेपी है, कांग्रेस है, आप है, सपा है, बसपा है, आपने किसको वोट दिया? बोले, देखिए, हमारे घर तो सभी पार्टी के लोग आए थे तो हम तो सभी का सम्मान करते हैं, किसी का विरोध नहीं, हमने तो सारे बटन दबा दिए। <laughs> अब जो सारे बटन दबा दिए तो सारे बटन दबाने से आपका वोट निरस्त हो गया, यानी वोट कैंसिल हो गया, वोट डली ही नहीं। जब तक आप किसी एक पार्टी का बटन नहीं दबाओगे, जब तक एक स्थिर मन से केवल एक बटन नहीं दबाओगे, तो जिस दिन आपका मन, आपकी बुद्धि, आपकी वाणी, आपका रोम रोम, आपकी चेष्टाएँ, आपकी आँखों का इशारा, ये सब कुछ जिस दिन एक ना हो जाए, तब तक आपकी पुकार भगवान सुने तो सुने कैसे? क्योंकि आप बोल तो कुछ और रहे हो, पर मन में कुछ और बात है। अब जैसे आप मंदिर गए, अब मंदिर में पूजा तो आपने भगवान की करी, पर बाहर निकलते शनि देवता को तेल चढ़ा रहे हो, यानी आपको भगवान जिसकी पूजा कर रहे हो भगवान पर भरोसा तो है नहीं, है ना? तो आप चढ़ा रहे हो तेल कि आपको शनि देवता को से प्रति आप भयभीत हैं कि कहीं शनि देवता बिगड़ ना जाए। आप पूजा तो भगवान की कर रहे हो, आरती भगवान की कर रहे हो, वंदना भगवान की स्तुति गा रहे हो, पर यात्रा किसकी कर रहे हो? बोले यात्रा शिरडी की कर रहे हैं हम। इन्हें आपको साईं बाबा पर, बाबा पर भरोसा है, भगवान पर भरोसा नहीं है। ठीक है, संत हैं वो, संत के रूप में उनका सम्मान कीजिए। भगवान भगवत गीता में कह रहे हैं भैया कि जब तक अनन्य भाव से एक हो, मन, बुद्धि, चित्त, वाणी और आँख, नाक, कान सबकी चेष्टाएँ जब तक एक न हो, अनन्याश्चिंतयन्तो माम ये जना पर्युपासते तेषाम नित्याभियुक्ता नाम योगक्षेमं वहाम्यहम्।
मीराबाई मीराबाई को कहना पड़ा कि मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों न कोई। मेरे तो गिरधर गोपाल गोविंद मेरो है, गोपाल मेरे, ये तो कहने वाले दुनिया में लाखों करोड़ों लोग हैं कि भगवान मेरे हैं, गोविंद मेरे हैं, राधा रानी मेरी हैं। पर दूसरा ना कोई कहने वाला इस ब्रह्मांड में केवल एक हुई और वो मीराबाई। उनके अतिरिक्त किसी ने नहीं कहा दूसरा ना कोई, दूसरा नहीं चाहिए, केवल एक। तो जब तक मन भी एक, बुद्धि से भी एक, चेष्टा भी एक, तब तक हमारी भावना यानी हमारा बटन एक हो, तब वो डलेगी। उसी प्रकार हम भगवान के प्रति जब जाएँ तो हमारी भावना एक हो। आप संसार में किसी से भी अपनी मनोकामना मांग लें, लभते च ततः कामान मय्ये व विहितानि तान। भगवान भगवत गीता में कह रहे हैं सातवें अध्याय के बाईसवें श्लोक में कि भैया तुम किसी से भी कोई भी मनोवांछित कामना कर लो, किसी से कुछ भी प्राप्त करो, पर वो अप्रत्यक्ष अथवा प्रत्यक्ष रूप से केवल भगवान श्री कृष्ण के दिया दिया हुआ है, भगवान नारायण के प्रदत्त ही है। भगवान कह रहे हैं मय्ये व विहितानि दान, मेरे द्वारा विहित किया हुआ ही तुझे मिलेगा, तो किसी से मांग, पर देने वाला मैं हूं, यानी उसको भी मैं दे रहा हूं और वहां से तू ले रहा है। इसीलिए कहा नाम काम तरु काल कराला, सुमिरत समन सगल जगजाला। इसलिए मैं आपसे एक ही बात निवेदन करूंगा कि अनन्य भक्ति के द्वारा, अनन्य चिंतन के द्वारा आप भगवान से जो मुख से बोले आप वही अंतर मन में रखें, जैसा बोले वैसा ही मन के प्रति भाव हो। यदि आप भगवान की वाणी से कुछ बोल रहे हैं तो मन में भावना भी बिल्कुल वैसी ही होनी चाहिए कि हे प्रभु, यदि मेरा शरीर स्वस्थ हो जाए तो मैं इस शरीर से आप ही का भजन करूंगा, ताकि जीवन का उद्देश्य केवल तन का रोग थोड़ी है, ये तो अनंत जन्मों का शरीर है, अनंत जन्मों से पशु पक्षी बनते जा रहे हैं, पर जीवन का मूल उद्देश्य भगवत प्रेम उपलब्धि, भगवत प्रेम जागृत हो। तो प्रभु इस शरीर को आप ठीक करो ताकि इस शरीर के माध्यम से मैं आपका भजन करूं और अपने जीवन को सार्थक करूं। जय जय श्री राधे।
गोविंद बोलो गोपाल बोलो।